विषय गणित, मैथ मैजिक पुस्तक से कक्षा चतुर्थ का पाठ Pattern प्रस्तुत करती Bharti Verma और Tanuja Rani.
Hello Nikki. Hello Dugu. Nikki, पता है आज मेरी मैम ने मुझे Pattern पढ़ाया था, लेकिन मुझे उसमें कुछ भी समझ नहीं आया अच्छे से। क्या तुम मुझे समझा पाओगी? हाँ, वो तो बहुत ही आसान है। Pattern तो आपको कहीं भी देखने को मिल सकता है। देखो, जैसे मैं इस चटाई पर खड़ी हूँ, ये भी एक प्रकार का Pattern है। अच्छा, तो ऐसे होते हैं Pattern. हाँ, ये तो बहुत ही आसान है। मैं तुम्हें और भी बहुत सारे चित्रों के माध्यम से Pattern को समझने में तुम्हारी सहायता कर सकती हूँ। Thank you Nikki. आओ अब हम दोनों चित्रों के माध्यम से इस Pattern को और अच्छे से समझते हैं। सबसे पहले घर में देखते हैं, जैसे टाइलों पर, चादर पर और पर्दों पर Pattern. और गणित में भी होता है गिनतियों में Pattern, और अंग्रेजी में भी ए से लेकर जेड तक। जैसे ए का Pattern है एक, बी का है दो। दिवाली की रंगोली में भी Pattern होता है, है ना कितना मज़ेदार। और साथ ही चित्रों में भी, जैसे बतख, फिर हिरन, फिर बतख और फिर हिरन। इसी प्रकार आकृतियों में भी होता है Pattern. हम्म।
तो अब तक आपने Pattern के लिए अपनी समझ बना ली है। सामने देखिए किस तरीके से एक ही फिगर को यानी खरगोश की अलग अलग रंगों में नया Pattern दिया जा रहा है। अब हम सीखते हैं नंबर Pattern. देखिए नंबर Pattern के लिए सबसे ज़रूरी है उस प्रश्न को समझना जो सामने आपके दिया गया हो। जैसे चार, सोलह, छत्तीस, आगे क्या आएगा हमें ये पता लगाने के लिए पहली संख्या को समझना बहुत ज़रूरी है, जो कि है चार। वो कैसे बनी है? दो को दो से गुणा करने पर बना है चार। तो आगे अगली संख्या है हमारी सोलह। वो कैसे बना है? वो बना है चार को चार से गुणा देने पर सोलह। आगे हम अगली संख्या को देखते हैं, छत्तीस कैसे बना है? छः को छः से गुणा देने पर बनकर आया है छत्तीस, है ना। इससे आगे क्या नंबर होगा ये पता लगाने के लिए बहुत आसान है। दो चार छः, अगला नंबर जो है वो क्या होना चाहिए जिसको दो बार गुणा करा जाए तो अगला नंबर मेरे पास आ जाए। हम्म, सोचिए थोड़ा।
तो दो एक इवन नंबर है, चार भी इवन, छः भी इवन, अगला नंबर भी इवन होगा जो कि है आठ। तो आठ को आठ से गुणा करने पर क्या आता है? सिक्सटी फोर, चौंसठ। तो ये नंबर Pattern आप और भी बनाइए और आगे अगला नंबर देखिए। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें संख्याओं में ढूंढ के निकालना इवन और नंबर कौन से हैं। इवन नंबर जो दो से भाग हो जाएं, जो ऊपर दिख रहे हैं आपको, जो दो से भाग नहीं होते उन्हें ओड नंबर्स कहते हैं। जैसे सीट्स पे भी आप रिकॉग्नाइज कर सकते हो। कोरोना काल में तो आपको ध्यान ही है ना, एक सीट पे क्रॉस और दूसरे पे बैठने दिया जाता था। तो इसी प्रकार से ऑड इवन का फॉर्मूला भी वहाँ इस्तेमाल होता था। अब यहाँ देखिए, जब दिल्ली में पॉल्यूशन ज़्यादा होता था तो दिल्ली सरकार ओड इवन की गाड़ियों का रूल निकाल देती है। एक दिन ओड चलेंगी, एक दिन इवन चलेंगी। तो एंड में जिसके ओड नंबर होगा वो ओड दिन और इवन होगा तो इवन दिन। इवन नंबर को पहचानने का सबसे आसान तरीका है zero two four six eight, जिस भी नंबर के एंड में आएगा तो इवन नंबर गाड़ी है।
तो आइए अब हम नंबर एंड अल्फ़ाबेट Pattern का एक रूल पढ़ते हैं। यहाँ पर हमने जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स हैं ए टू जेड, उसमें से सिर्फ वॉवल्स को सिलेक्ट किया है। वॉवल्स कौन से होते हैं बच्चों? ए ई आई ओ यू। तो ए के लिए हमने नंबर एक को डिसाइड किया है, ई के लिए कोडिंग में हमने नंबर दो को, आई के लिए तीन को, ओ के लिए चार, यू के लिए पाँच। तो इसी तरह से सामने स्क्रीन पर दिखाया गया सेंटेंस क्या आप गेस कर पा रहे हैं कि क्या लिखा है? अभी हमने आपको बताया ए के लिए हमने नंबर एक, नंबर वन को लिया था, तो यानी यहाँ पर एक की जगह ए आएगा, यानी P L A Y play, और फोर की जगह
फोर का लिया था हमने ओ, तो प्ले और दोनों जगह फोर है तो दोनों में ओ आ जाएगा।
और तीन का आई और दो के लिए ई। तो क्या सेंटेंस बन गया? प्ले और मूवी। कितना अच्छा तरीके से आपने सेंटेंस फॉर्म कर लिया है ना, कोडिंग से मज़ेदार है ना। यानी खेलो और मूवी देखना है, तो खेलना है या मूवी देखना है ये तो आप ही को डिसाइड करना है। तो आगे और Pattern भी हम सीखते हैं। देखिए ए बी सी डी सारा जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स है उनको एक अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर्स में लिखा गया है। ए के लिए हमने पेयर डिसाइड किया है वन, बी के लिए टू, सी के लिए थ्री, डी के लिए फोर। ऐसे ही सारे अल्फ़ाबेट को एक पेयर नंबर के साथ दे दिया गया है, जो कि ए से जी तक, जी जो है लास्ट अल्फ़ाबेट है इंग्लिश में। तो अब आप देखिए किस तरीके से कोडिंग हेल्प करेगी आपको इन नंबर्स के साथ। देखिए एक सेंटेंस लिखा है सामने स्क्रीन पर, लेट मी गो, यानी मुझे जाने दो।
तो लेट में एल ई टी है। एल के लिए हमने अभी क्या नंबर देखा था, क्या पेयर था एल का? इलेवन। सामने स्क्रीन पर देखिए इलेवन है, ई के लिए सिक्स, टी के लिए नाइनटीन, ऐसे ही एम के लिए थर्टीन, ई के लिए फाइव, जी के लिए सेवन, ओ के लिए फिफ्टीन। तो इसको लर्न करने के लिए मैंने आपके लिए एक छोटा सा ट्रिक बनाया है जिसको कहते हैं इजोडी। तो ई जो है पाँच का टेबल अगर आप चलाएं, ई पाँचवें स्थान पे है, जे दस, ओ पंद्रह, टी बीस और वाई पच्चीसवें नंबर पर है। अगर आप इस तरीके से इसको याद कर लेंगे तो आगे पीछे वाले इंग्लिश अल्फ़ाबेट आप इजीली याद कर लेंगे। ये एक टाइल का डिज़ाइन है, देखिए इसमें भी एक Pattern है। आप भी अपने आसपास की टाइलों का डिज़ाइन देखिए और कॉपी में बनाइए।
तो अब हम सीखते हैं पैलिंड्रोम के बारे में। पैलिंड्रोम वो होता है जिसमें संख्याओं को, अक्षरों को आगे पीछे जैसे भी पढ़ा जाए तो उसको एक जैसा ही पढ़ा जाएगा। जैसे देखिए एस ओ एस को आप ऐसे पढ़ लीजिए, ऐसे पढ़ लीजिए, तब भी आप उसको एस ओ एस ही पढ़ेंगे।